अलो दोस्तो मैं हूँ दित्वराजदास और आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल आउर एडुकेशन पर सो दोस्तो आप मेंसे हर कोई स्टड़ी तो जरूर करता है कभी आपने कभी ये सोचा है कि what is the perfect way to study और फिर मैं किस तरह से study करूँ तो मुझे full concentration मिलेगी आज वीडियो में दोस्तो बात करूँगा इसी बारे में तो चलते हैं वीडियो में आगे सो दोस्तो रिसेंटली बात है एक रिसर्च की जिस रिसर्च में पावया गया कि लोग दो तरह के काम करते हैं एक है डीप वर्क दूसरा है शैलो वर्क डीप वर्क में क्या है आप कोई एक बुक पर रहे हो तो आप उसी पर concentrate करते हो और सिंगल टास्किंग करते हो और शैल ज्यादा तर लोग शैलो वर्किंग करने लगे है जिसमें की जो एफिशेंसी है जो बहुत काम है रिसर्च में यह पाया कि लोग आजकल डीप वर्क करना बंदी कर दिये और शैलो टास्किंग ज्यादा कर रहे है तो दोस्तो इसका रिजल्ट क्या निकलता है काम की पहली बात तो दोस्तो जब भी आप कोई काम कर रहे हो तो उसको सिग्डाल टास्किंग में रखना चाहिए क्योंकि दोस्तो आपका ब्रेन जब आप मल्टी टास्किंग करना चाहते है तो आपका ब्रेन प्रोग्राम हो रहा होता है आपको लगता होगा कि यार एक फेस्ब दोसकि दोस्तों को जब आप पढ़ाही से बैठते हैं उसको ज़्यादा दूर की कोशिश कीजिए दोसटों के पांद दूसरा दी बाता है कि नॉट। लोज हमेशा बनाई एैं क्योंकि नॉट सबनाने से आप140 अंध गादं से दोस्तों क्योंकि पनाते आप खुद handwriting inscribe हो रही है और आपकी handwriting से आपके brain में कुछ inscriptions जाते हैं जो कि आपके लिए बहुत beneficial होते हैं जब आप पड़ते भी है उनको तो आपको बहुत beneficial होता है और जो last point मैं देना चाहूंगा आपको जो tip है मेरी तरफ से कि कि दोस्तों hard work से ज्यादा smart work कीजिए क्योंकि hard work करने में कुछ नहीं रखाया but smart work कीजिए but smart work ऐसे करीगा कि वह शैलो वर्क नहीं हो that's why smart work कीजिए बट शैलो वर्क नहीं वीडियो को जाला लंबा ना करते हैं रखना जाओंगा यही तक अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो एक लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो में कोई